हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आप अच्छे ही होंगे और मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि आप और आपका परिवार हमेशा हंसता रहे, मुस्कुराता रहे। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारी पाठ्य पुस्तक स्पर्श से पद्यांश से तीसरा चैप्टर, जिसका नाम है आदमीनामा। आदमीनामा के रचयिता हैं नज़ीर अकबराबादी। तो पाठ के अध्ययन से पूर्व हम नज़ीर अकबराबादी के बारे में थोड़ा सा अध्ययन करते हैं। नज़ीर अकबराबादी का जन्म आगरा शहर में सन 1735 में हुआ। उन्होंने आगरा से अरबी फारसी के मशहूर अदीबों से तालीम हासिल की, यानी कि उन्होंने आगरा में ही रहकर उर्दू, अरबी और फारसी के जो मशहूर विद्वान थे उनसे शिक्षा प्राप्त की। नज़ीर हिंदू त्योहारों में बहुत दिलचस्पी लेते थे और उनमें शामिल होकर दिलो जान से लुत्फ़ उठाते थे। यानी कि जो नज़ीर अकबराबादी थे वो हिंदू त्योहारों में भी बहुत बढ़ चढ़ कर के हिस्सा लिया लेते थे और बहुत आनंद लेते थे। उनके लिए हिंदू और मुस्लिम जो थे वो एक जैसे ही थे। मियाँ नज़ीर राह चलते नज़में करने के लिए मशहूर थे। अपने टट्टू पर सवार नज़ीर को कहीं से कहीं आते जाते समय राह में कोई भी रोककर फरियाद करता था कि उसके हुनर या पेशे से ताल्लुक़ रखने वाली कोई नज़्म कह दीजिए। जब नज़्म जो अकबर नज़ीर अकबराबादी थे वो अपने टट्टू यानी कि, कि टट्टू गधे जैसा उस पर बैठ कर के जाया करते थे तो उनको राह में चलते कुछ लोग मिल जाया करते थे जो कुछ न कुछ काम किया करते थे, सब्जी बेचने का, खिलौने बेचने का और भी अपने जो पेशे से जो भी जिसका जैसा काम होता है ऐसे लोग मिलते तो उनको वो कहते थे कि हमारे लिए ऐसी कोई नज़्म रच दीजिए जिससे गा गा कर हम अपना सामान बेच बेच सकें। तो वो उसी समय ऐसी नज़्म रच दिया करते थे। नज़्म यानी बहुत छोटी कविता, उसको रच देते थे उनको और वो इससे वो अपना जो फेरी वाले होते थे वो अपना उसको गा गा कर अपना सामान बेचा किया करते थे। नज़ीर आनन फानन में यानी कि बहुत ही जल्दी तुरंत ही में एक नज़्म रच देते थे। यही वजह थी कि भिस्ती ककड़ी बेचने वाला, बिसाती यानी कि सामान वगैरह जो बेचने वाले, खिलौने वगैरह बेचने वाले, नज़ीर की रची नज़में गा गा कर अपना सामान बेचते थे। तो वही गीत गाकर गुजर बसर करने वाले करने वाले वालियों के लिए कंठ से भी नज़ीर की नज़में फूटा करती थी, यानी कि ये सामान बेचने वाले भी नज़ीर की जो नज़मों को गाया करते थे।
नज़ीर दुनिया के रंग में रंगे हुए एक महाकवि थे। न तो उनमें किसी के प्रति भेदभाव था, न किसी के प्रति उनमें द्वेष भाव की भावना थी, न उनके लिए कोई धर्म था विशेष की कोई ऐसी भावना थी कि मैं मुस्लिम धर्म से संप्रदाय से हूँ, ऐसा कुछ नहीं था। वो सबको समान भाव से समझते थे, सबके साथ एकता का एक एक जैसा व्यवहार रखते थे। इनकी कविताओं में दुनिया हंसती बोलती, जीती जागती, चलती फिरती और जीवन का त्यौहार मनाती नजर आती है। चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सभी इनकी नज़मों से प्रभावित थे और सभी इनकी नज़मों को गाया करते थे। नज़ीर ऐसे कवि हैं जिन्होंने हिंदी और उर्दू दोनों भाषाओं के आम जन ने अपनाया। वो ऐसे कवि थे, हिंदू कवियों ने भी उनका बहुत सम्मान किया और जो उर्दू के जो कवि थे उन्होंने भी उनका बहुत सम्मान किया। अर्थात दोनों भाषा में उनको बहुत ही सम्मान मिला और दोनों भाषाओं के लोगों ने उसको अपनाया। नज़ीर की कविताएँ हमारी राष्ट्रीय एकता की मिसाल हैं, क्योंकि नज़ीर जो अकबराबादी थे वो कोई भी हिंदू मुस्लिम का भेदभाव नहीं करते थे, वे राष्ट्रीय एकता की एक मिसाल हैं, हमारी एकता के रूप में वो दिखाई देती हैं, जिनमें कई जातियाँ, कई प्रदेश, कई भाषाएँ और कई परंपराएँ होते हुए भी सब में एकता दिखाई देती है। चाहे वो कैसी बा वो अलग धर्म से थे, अलग भाषाएँ थी, लेकिन फिर भी उनमें सभी एकता का भाव दिखाई देता है। नज़ीर अपनी रचनाओं में मनोविनोद करते हैं, हंसी ठिठोली करते हैं, उनमें उनमें आध्यात्मिक भी है, हंसी भी है उनके में, मजाक भी है। ज्ञान की तरह नहीं, वो एक ज्ञानी की तरह उसने उन्होंने उनको प्रस्तुत नहीं किया, उन्होंने बहुत ही रहस्यमयी बातों को भी बड़े साधारण तरीके से कह दिया है। और वो किसी को ज्ञानी की तरह नहीं समझाते, एक मित्र की तरह सलाह मशवरा देते हैं, जीवन की समालोचना करते हैं। सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब लाद चलेगा बंजारा। कहने का तात्पर्य सब कुछ यहीं रखा रह जाएगा जब भगवान तुझे यहाँ से उठा करके चल देगा, यानी यमराज जब तुझे यहाँ से ले जाएगा तो सब तुम्हारी धन संपत्ति सब कुछ यहीं रखा रह जाएगा। जैसी नसीहत देने वाले यह कवि अपनी रचनाओं के जीवन का उल्लास और जीवन की सच्चाई उजागर करता है। इन्होंने जीवन की सच्चाई को व्यक्त किया है कि वास्तविक जीवन क्या है और जीवन किस तरह से जीना चाहिए। बहुत लोगों को उनका मार्ग प्रदर्शित प्रशस्त किया है। प्रस्तुत जो नज़्म है यहाँ आदमीनामा में नज़ीर ने कुदरत के सबसे नायाब विरादर, जो सबसे नायाब जो मोती है जिसको कहा जाए मनुष्य, उसके विभिन्न रूपों का वर्णन किया है।
क्योंकि आदमी को आईना दिखाते हुए उसकी अच्छाइयों, सीमाओं और संभावनाओं के संभावनाओं से परिचित कराया है। इस संसार को और भी सुंदर बनाने के संकेत दिए हैं। अरे आदमीनामा में उन्होंने कहना चाहा है कि सबसे जो नायाब जो चीज़ है यहाँ आदमी है और आदमी ही सबसे बड़ा है यहाँ और आदमी ही सबसे बुद्धिमान है और आदमी के यानी कि अर्थात आदमी के विभिन्न रूपों का उन्होंने यहाँ वर्णन किया है। आदमीनामा जो नज़ीर, एक बार थोड़ा सा इसका मैं आपको भावार्थ पहले समझा देता हूँ। आदमीनामा जो अकबराबादी द्वारा रचित एक उद्बोधक कविता है। इस कविता में मानव के विभिन्न रूपों पर प्रकाश उन्होंने डाला है। उन्होंने आदमी को संसार की सर्वश्रेष्ठ रचना मानते हुए उसे उसकी कमियों से परिचित कराया है। उसने उसे जीवन के सद्गुणों में को अपनाकर, जीवन में हमें सद्गुणों को अपनाना चाहिए और अपनाकर संसार को और भी अधिक सुंदर बनाने की यहाँ प्रेरणा दी है। इस दुनिया में आदमी ही सब कुछ करता है, वही दुनिया का बादशाह है और वही प्रजा है, वही मादा मालदार भी है और वही गरीब भी है। रोटी देने वाला भी वही है और रोटी खाने वाला भी वही है और रोटी को छीनने वाला भी वही है। मस्जिद बनाने वाला भी वही है, नमाज़ पढ़ने वाला भी वही है और जो नमाज़ पढ़ते हैं उनके जूतों को चुराने वाला भी वही है। अर्थात नमाज़ पढ़ने वाला धर्मगुरु और कुरान शरीफ का अर्थ बनाने वाला भी आदमी है। आदमी का अपमान करने वाला भी आदमी ही है और हत्या आदमी ही करता है और जो उसकी जो रक्षा करता है वो भी आदमी ही करता है। अर्थात हत्या करने वाला भी आदमी है और उसकी रक्षक भी और दूसरों की रक्षा करने वाला भी आदमी है। शरीफ भी आदमी है और कमीना भी आदमी ही है। आदमी ही गुरु है और चेला भी आदमी है। अच्छा भी आदमी है और बुरा भी आदमी है। अर्थात अच्छे से अच्छे कार्य भी आदमी करता है और बुरे से बुरे कार्य भी आदमी करता है। तो यहाँ इस आदमी के जो विभिन्न रूप हैं उनका उन्होंने यहाँ वर्णन किया है। तो पहला जो पद्यांश है उसको हम पढ़ते हैं और फिर उसके भावार्थ को मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। पहला जो पद्यांश है, दुनिया में बादशाह है सो वह भी आदमी, और मुफलिस ओ गदा है सो है वह भी आदमी। जरदार बेनवा है सो है वो भी आदमी, नियत जो नियत नियमत जो खा रहा है सो है वह भी आदमी, टुकड़े चबा रहा है सो है वह भी आदमी। कहने का तात्पर्य यहाँ मैं थोड़े से इनके शब्दार्थ आपको बता देता हूँ। मुफलिस गरीब, गदा भिखारी, जरदार धनवान, बेनवा कमजोर, नियमत स्वादिष्ट भोजन करने वाला।
अर्थात अब यहाँ करें, दुनिया में बादशाह है सो वह भी आदमी। दुनिया में बादशाह है, राजा है, वह भी आदमी है, और मुफलिस और गदा है सो वह भी आदमी। और जो मुफलिस यानी कि गरीब, जो गरीब है, मुफलिस और गदा है और भिखारी है सो वह भी आदमी है, यानी कि कमज़ोर और भिखारी है वो भी आदमी है। जरदार बेनवा है सो वह भी आदमी। जरदार यानी कि धनवान, बेनवा यानी कमज़ोर, धनवान और कमज़ोर भी आदमी है। नियमित जो खा रहा है सो वह भी आदमी, नियमित जो स्वादिष्ट भोजन कर रहा है वह भी आदमी है, और टुकड़े चबा रहा है सो वह भी आदमी, और जो टुकड़े जिसको रूप खाना मुश्किल से मिल रहा है वो भी आदमी है। अर्थात कवि यहाँ आदमी के विभिन्न आचार व्यवहार पर प्रकाश डालते हुए कहता है कि इस दुनिया के तरह तरह के आदमी हैं, जो लोगों का बादशाह बना बैठा है वह भी आदमी है, उनके पास दुनिया भर की दौलत है और अधिकार हैं। दूसरी ओर जो बिल्कुल गरीब भिखारी हैं वह भी आदमी हैं, जो बिल्कुल कमज़ोर हैं वह भी आदमी हैं, जो स्वादिष्ट भोजन कर रहा है वह भी आदमी है, और जिसे सूखी रोटी टुकड़े चबाने को मिल रहे हैं वह भी आदमी ही है। दूसरा पद्यांश इसका पढ़ते हैं। मस्जिद भी आदमी ने बनाई है या मियाँ, मस्जिद भी आदमी ने बनाई है या मियाँ, बनते हैं आदमी ही इमा और खुद वाखां, पढ़ते हैं आदमी ओ कुरान और नमाजियाँ, और आदमी ही उनकी चुराते हैं जूतियाँ, जो उनको ताड़ता है सो वह भी आदमी। यहाँ नज़ीम अकबराबादी कहते हैं कि मस्जिद भी आदमी ने बनाई है या मियाँ। मियाँ अर्थात लोगों को समझाते हुए कहते हैं कि ये मस्जिद भी आदमी ने ही बनाई है, बनते ही आदमी ही इमाम और खुतबा खां, कि इमाम नमाज़ पढ़ता है ना, जो धार्मिक नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह अकबर ऐसा पढ़ता है, उनको बोलते हैं। और खुतबा खां बोलते हैं कुरान जो शरीफ, उनका मुस्लिमों का जो पवित्र पवित्र ग्रंथ है कुरान शरीफ, उसका जो अर्थ बताता है उसको बोलते हैं खुतबा खां। तो यहाँ कहते हैं मस्जिद भी आदमी ने बनाई है मियाँ, और बनते यहाँ आदमी ही इमाम और खुतबा कहाँ, यहाँ इमाम नमाज़ पढ़ने वाला भी आदमी है और कुरान शरीफ का अर्थ बताने वाला भी आदमी ही है। पढ़ते हैं आदमी ही कुरान और नमाज, यहाँ यहाँ आदमी ही कुरान पढ़ते हैं और आदमी ही यहाँ नमाज़ पढ़ते हैं, और आदमी ही उनकी चुराते हैं जूतियाँ, यानी कि वो भी नमाज़ पढ़ने वाला, मस्जिद को बनाने वाला, कुरान शरीफ का अर्थ बताने वाला, वो भी सब आदमी हैं। और एक आदमी जिनकी जो, जो नमाज़ पढ़ने आए हैं आ, मस्जिद में, आ, तो वहाँ उनकी जूतियों को चलाने वाला भी आदमी है, और उनको ताड़ता है सो है वो भी आदमी, और जो जूती चुराने वालों को पकड़ता है, उनको देखने पे उनको भांप लेता है कि कौन चोरी करने आया है, वो भी आदमी है। यानी कि आदमी के यहाँ विभिन्न रूप यहाँ उन्होंने बताए हैं।
तो यहाँ कवि कहना चाहते हैं कि कवि मनुष्य के विभिन्न स्थितियों और स्वभाव का वर्णन करते हुए कहता है कि इस दुनिया में मस्जिद बनाने वाला भी आदमी ही है, मस्जिद में बैठकर नमाज पढ़ने वाला भी आदमी है, और जो कुरान शरीफ का अर्थ समझाता है वह भी आदमी ही है। जो सामान्य मुसलमान उन इमामों से कुरान का अर्थ सुनते हैं और नमाज पढ़ते हैं, वे भी आदमी हैं। इन सब के विपरीत जो दुष्ट मस्जिद में आकर इमामों नमाजियों की जूतियां चुरा ले जाते हैं, वो भी आदमी हैं। जो लोग ऐसे चोरों के पर नज़र रखते हैं, वे भी आदमी हैं। इन्हीं आदमी के विभिन्न रूपों का उन्होंने यहाँ वर्णन किया है। तीसरा जो यहाँ पद्यांश है, जो नज्म है, यहाँ यहाँ आदमी पे जान को बारे है आदमी और आदमी पे तेग को मारे है आदमी। पगड़ी भी आदमी की उतारे है आदमी, चिल्ला के आदमी को पुकारे है आदमी, और उन सुन के दौड़ता है सो वह भी आदमी। तीसरा पद्यांश है, यहाँ आदमी पे जान को बारे है आदमी, या आदमी मनुष्य के ऊपर जान वार देता है, यानी रक्षा करने के लिए अपने प्राणों को न्यौछावर कर देता है दूसरे की रक्षा के लिए। और आदमी पे तेग को मारे है आदमी, और आदमी तलवार का प्रयोग भी आदमी पर ही करता है, यानी कि आदमी पे तेग को, तेग यानी तलवार, यहाँ पे तलवार भी आदमी उठाता है और बचाता भी आदमी है। पगड़ी भी आदमी की उतारे आदमी, यानी आदमी ही आदमी की बेइज्जती करता है और आदमी आदमी का सम्मान करता है। चिल्ला के आदमी को पुकारे आदमी, अगर कोई मुसीबत में है तो चिल्ला कर वो पुकारता है तो मदद करने के लिए भी आदमी जाता है, और पुकारने चिल्ला कर वो आदमी को ही पुकारता है। और सुन के दौड़ता है सो आदमी, यानी किसी की परेशानी सुन के कोई चिल्ला रहा है और उसकी परेशानी को सुन करके दौड़ता है तो वो भी आदमी ही है। अर्थात कवि कहता है कि एक आदमी दूसरे आदमी पर अपनी जान भी न्यौछावर कर देता है, अपने प्राण न्यौछावर कर देता है, बलिदान कर देता है, वो भी आदमी है। दूसरी ओर दुष्ट स्वभाव का जो व्यक्ति होता है तलवार से बार कर उसे मार डालता है, यानी कि दूसरे की हत्या करने वाला भी वो दुष्ट व्यक्ति आदमी ही है। यानी कि दूसरे की रक्षा करने के लिए अपने प्राणों का बलिदान दे देने वाला भी आदमी है और दूसरे को प्राण लेने वाला भी आदमी ही है। समय पड़ने पर दूसरा आदमी को पगड़ी उतारने अर्थात बेइज्जती करने का काम भी आदमी ही करता है। दूसरे की इज्जत उतारने में भी वो देर नहीं लगाता है, वो भी आदमी है। आवश्यकता पड़ने पर अपनी सुरक्षा के लिए दूसरे को चिल्लाकर पुकारने वाला भी आदमी है। जो आदमी पुकार सुनकर जो दौड़ता है, बचाने के लिए उसे दौड़ता है, वह भी आदमी है। आदमी के विभिन्न आचार व्यवहार हैं, उनकी बदलती परिस्थितियां उसे भिन्न भिन्न भूमिकाओं में ला खड़ा करती हैं। यानी कि उनकी जो हमारी परिस्थितियों के अनुसार लोगों के जीवन में, उनके व्यवहार में बदलाव आते रहते हैं। जैसी परिस्थितियाँ होती हैं वो वैसे ही ढल जाते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं परिस्थितियों को अपने अनुकूल ढाल लेते हैं, कुछ ऐसे होते हैं कि परिस्थितियों के अनुकूल ढल जाते हैं। अब अगला जो पद्यांश है चतुर्थ नंबर का है, अशफाक और कमीने, अशराफ और कमीने से ले शाह ता वजीर, ये आदमी ही करे हैं सब काले दिल पंजीर। या आदमी मुरीद है और आदमी ही पीर, अच्छा भी आदमी कहाता है ए नज़ीर, और इसमें जो बुरा है सो वह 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 भी है आ, वो वो भी है आदमी। कहने का तात्पर्य है, शब्दार्थ यहाँ थोड़े से मैं आपको बता देता हूँ। अशराफ शरीफ लोग, कमीना तुक्ष, शाह राजा, वजीर मंत्री, दिल पंजीर मन चाह काम करने वाला, मुरीद शिष्य और पीर यानी कि धार्मिक गुरु। अशराफ और कमीने, अशराफ यानी कि शरीफ, कमीने, शरीफ लोग भी यहाँ हैं और कमीने लोग भी हैं। शाह ता वजीर, यहाँ शाह राजा भी हैं और मंत्री वजीर, वजीर यानी कि मंत्री। अशराफ और कमीने से ले शाह ता वजीर, यानी कि ईमानदार से लेकर के शरीफ लोगों से लेकर के कमीने लोगों से तक, राजा से लेकर के वजीर तक, ये आदमी ही करते हैं सब काले दिल पंजीर। काले दिल पंजीर, दिल पंजीर का मतलब मनचाहा। तो ये शरीफ लोग, कमीने लोग, राजा, मंत्री, ये सब आदमी ही अच्छे काम करते हैं और ये सभी ये ही सब बुरे काम करते हैं। यहाँ आदमी मुरीद है और आदमी ही पीर। मुरीद का मतलब होता है शिष्य और पीर का मतलब होता है गुरु। या आदमी मुरीद है और आदमी ही शिष्य, या आदमी ही गुरु है और आदमी ही शिष्य है। अच्छा भी आदमी कहाता है ए नज़ीर, नज़ीर कहता है कि अच्छा भी आदमी ही कहाता है और उसमें सबसे जो बुरा है वो भी आदमी है। यानी आदमी है, एक ही आदमी है जिसके कितने रूप हो जाते हैं। राजा है, भिखारी है, गरीब है, कमज़ोर है, चोर है, हत्यारा है, दूसरों की रक्षा करने वाला है, दूसरों की इज्जत उतारने वाला है तो इज्जत बचाने वाला भी है। ये सभी आदमी ही हैं, ये सभी आदमी के रूप में है तो वो आदमी, लेकिन फिर भी इतना इसके उतने इतने रूप कैसे हो सकते हैं? उसे सभ्य ही होने चाहिए, उसे संस्कार ही होना चाहिए, तभी इस ये श्रेष्ठ समाज की रचना हो सकती है, एक अच्छे संसार का निर्माण हो सकता है। कि आदमी है, है तो वो एक आदमी, तो उसमें इतनी बुराइयाँ और अच्छाइयाँ हैं, तो हमें उस अच्छाइयों का ही वर्णन करना चाहिए। यहाँ नज़ीम मकराबादी जो कहना चाहते हैं, अगर संसार को सुंदर बनाना है तो हमें, हम सब आदमी ही हैं और उसमें उन्हें सद्गुणों का व्यवहार ही होना चाहिए, उसके अंदर सद्गुण ही होने चाहिए। क्योंकि आदमी आदमी की इज़्ज़त करता है, आदमी ही आदमी को के ऊपर अपनी जान वारता है, आदमी ही आदमी के सब सुख दुखों में शामिल होता है। इसलिए इस संसार को अगर एक सद्भावना के तौर पे एक अच्छे स्वर्णिम भारत, स्वर्णिम जो संसार होता है, जो वसुधैव कुटुंब की भावना रखता है, अगर ऐसे संसार की रचना करनी है तो हमें सद्गुणों को ही अपना चाहिए। यहाँ नज़ीर यही कहना चाहती है कि एक आदमी है, उसके इतने रूप होते हैं। तो वहाँ पे जो हमारे सकारात्मक जो रूप हैं, उनका ही, उनको ही हमें अपने जीवन में उतारना चाहिए। आशा करता हूँ इसका जो भावार्थ था वो आपको समझ में आ गया होगा। इसके जो प्रश्न उत्तर हैं वो आप किसी भी एनसीईआरटी सॉल्यूशन से लिख सकते हैं। अगले वीडियो में मैं आपको फिर मिलूँगा, तब तक के लिए नमस्कार।